हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं box model की। box model CSS का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसके अंदर चार प्रॉपर्टी आती है, बॉर्डर, मार्जिन, पैडिंग और कंटेंट। box model के आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे बॉर्डर। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं और बॉर्डर को समझते हैं। सबसे पहले मैं एक स्ट्रक्चर बना लेता हूँ जिसमें HTML, head and body and style होगी। बॉर्डर को समझने के लिए हमें सबसे पहले डिव को पढ़ना पड़ेगा। डिव क्या होता है उसको देखते हैं। डिव का मतलब होता है डिवीज़न। डिवीज़न का मतलब होता है अगर आप मान लो एक पैराग्राफ है, ये हमारा दूसरा पैराग्राफ है, हमारे पास एक पैराग्राफ और है, हमारे पास तीन पैराग्राफ है। अगर हमें दो पैराग्राफ को एक साथ टारगेट करना है और एक पैराग्राफ को अलग टारगेट करना है, तो यहाँ पे हमें एक आईडी लेनी पड़ेगी एंड उस आईडी को टारगेट करना है तो हम कुछ भी दे सकते हैं, colour and all anything. Colour blue करके मैं इसमें आईडी दे देता हूँ के एंड इसमें आईडी दे देता हूँ के। ओके, दो को हमने आईडी दिया, एक दूसरी आईडी बना लेते हैं, किसी भी नाम से बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इसको मैंने अलग कलर दे दिया एंड मैंने आईडी ले लिया ओ। तो इसमें आईडी के और आईडी ओ, यहाँ हमारा अलग अलग कलर हो चुका है, क्योंकि इसमें दो आईडी है तो दोनों ने अलग काम किया, इसमें एक आईडी है तो इसने अलग काम किया। लेकिन क्या हमारे पास पंद्रह बीस पैराग्राफ हैं तो सबके लिए हम आईडी आईडी तो नहीं लिखेंगे, तो वहाँ पे आपका हेल्प करता है डिवीज़न। इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। हमारे पास एक सेक्टर अलग है, एक सेक्टर अलग है। ओके, अगर हमें बोला गया है कि सेक्टर सोलह में ये चीज़ मिलने वाली है, तो आप उस चीज़ को पूरे सेक्टर सोलह में ही ढूंढोगे, सत्रह अठारह में नहीं जाओगे। तो कहने का मतलब है कि हमें अगर इन दोनों को ही पैराग्राफ को ब्लू कलर देना है तो हम इस आईडी को हटा लेंगे एंड इसको एक डिवीज़न में दे देंगे, डिव यानी डिवीज़न। एंड हमने इसको यहाँ पे डिव ओपन कर लिया एंड डिव क्लोज कर लिया, यानी इतनी दूर के जो इलाके में CSS अप्लाई होगी वो के नाम के आईडी की होगी। यानी कि ये जो हमारा है पूरा का पूरा एक आईडी में चलेगा और नीचे वाला अलग है, ऊपर वाला अलग है, यानी इसका अलग आउटपुट, इसका अलग आउटपुट। एक साथ पाँच छः दस बीस पैराग्राफ टारगेट कर सकते हैं। तो चलो वापस हम अपने टॉपिक पे आते हैं जो हमें पढ़ना है, बॉर्डर। बॉर्डर लगाने के लिए मैं ये सारी चीज़ें हटा देता हूँ एंड वही हमारा एक एरिया तैयार है आईडी के, हम उसी को यूज़ करेंगे। उसकी एक हाइट दे दी मैंने। ओके, हाइट का मतलब होता है लंबाई। चलो हाइट का मतलब ऑब्वियस सी बात है, बताने की ज़रूरत नहीं है। एक होती है हाइट और एक होती है विड्थ। हमने एक हाइट दे दिया, एक विड्थ दे दी। Height is like thirty percent, पूरे स्क्रीन साइज का thirty percent, width is like forty percent, पूरे स्क्रीन साइज का फोर्टी परसेंट। आप कुछ भी दे सकते हो। Thirty percent in the sense पूरा स्क्रीन साइज हंड्रेड परसेंट है तो थर्टी परसेंट आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितना होगा। विथ फोर्टी परसेंट, अगर विथ की बात करें तो फोर्टी परसेंट कितना होगा अंदाज़ा लगा सकते हो। अभी इसका आउटपुट भी आएगा, उसमें हम चीज़ों को समझ लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम सीख रहे हैं बॉर्डर। तो बॉर्डर लगाने के लिए सबसे पहले तो मैंने लिखा बॉर्डर। बॉर्डर की काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है, हम ज़रा बनाते हैं। <clears throat> हमने लिखा border one P X solid red. Okay, इसको बोलते हैं short hand. Short hand in the sense आप इसको एक लाइन में लिख सकते हो, अलग अलग भी हम लिख सकते हैं और एक लाइन में भी लिख सकते हैं, तो आपका टाइम बचता है एक लाइन में लिखने से। अब ज़रा इसका आउटपुट देख के इसका अंदाज़ा लगा देते हैं कि बॉर्डर होता क्या है। अगर हम इसका आउटपुट चलाएं तो एक बॉर्डर आएगा रेड कलर का, जो कि चारों तरफ रेड कलर का है। पहली वाली जो प्रॉपर्टी होती है, द फर्स्ट प्रॉपर्टी, अगर आप इसको बढ़ाते हो, अगर आपने इसको five, five P X, eight P X, चलो एट पी एक्स कर दिया, तो आप देखोगे बॉर्डर की थिकनेस बढ़ गई, बॉर्डर की थिकनेस इंक्रीज हो गई। अगर आप इसको और बढ़ाते हो तो थिकनेस और बढ़ेगी। ये थिकनेस के लिए यूज़ होता है, ठीक है, बॉर्डर के थिकनेस के लिए यूज़ होगा। सेकंड जो आपका होता है वो बॉर्डर की एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो बताती है कि बॉर्डर किस तरीके का होगा। <clears throat> सॉलिड है तो सॉलिड, आपने लिख दिया डॉटेड, तो आपका बॉर्डर डॉटेड शेप में आएगा। देखो अगर आपने डैश्ड लिख दिया तो आपका बॉर्डर डैश्ड में आएगा। अगर आपने ग्रूव लिख दिया तो आपका बॉर्डर ग्रूव में आएगा। ओके, तो हमने यहाँ पे चार प्रॉपर्टी देख ली। बॉर्डर की और भी प्रॉपर्टीज होती हैं, dash, groove and many more. अब हम क्या करेंगे, बॉर्डर में कुछ नया देखेंगे। यानी हमने बॉर्डर को ऐसे लगा लिया। अब हम चाहते हैं कि बॉर्डर के चारों तरफ अलग-अलग कलर हो, तो हम इसको हटा देते हैं। बॉर्डर टॉप, यानी हम बॉर्डर टॉप पे अलग तरीके से चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं। यानी बॉर्डर टॉप में मैंने दिया four P X solid red, यानी कि टॉप मतलब ऊपर वाला जो बॉर्डर होगा उसका अलग कलर होगा, देख सकते हो। अब हम देखते हैं बॉर्डर बॉटम, यानी नीचे वाला border three P X solid green, यानी नीचे का बॉर्डर एकदम अलग, एकदम देख सकते हो, देखो अलग हो गया। ऐसे ही आप चारों तरफ का बॉर्डर दे सकते हो। Border left three P X, कोई कितने पी एक्स दे सकते हो, आपके ऊपर है कितनी थिकनेस रखनी है, क्या रखना है। येलो दे देते हैं, चलो अलग अलग कलर में देने की कोशिश कर रहा हूँ। एंड हमारा बॉर्डर बॉटम, हमने पूरा का पूरा बॉर्डर बना। ओके, इसके अंदर मैंने टॉप बॉटम लेफ्ट और फिर से बॉटम कर दिया। इसको हम फिर से ठीक करके टॉप बॉटम लेफ्ट और राइट रह गया है। ओके, मैं राइट दे देता हूँ, कोई नहीं। ओके, हमें क्या करना है, अब देखना है कि बॉर्डर के चारों तरफ ये कर्व कैसे हो जाता है। देखते हैं बॉर्डर Radius. Border radius में अगर आप चाहते हो कि मैं इसको पूरा ही राउंड कर दूं तो आप 50% रेडियस दोगे, देन ये पूरा का पूरा गोल हो जाएगा। ये राउंड नहीं होता पूरी तरह से। क्या रीज़न होता है राउंड ना होने का? रीज़न होता है कि आपकी हाइट विड्थ में फ़र्क है। आप हाइट विड्थ ही ऐसा रखो कि ये पूरा पता चले कि राउंड है। अगर आपको पूरा राउंड नहीं करना है, साइड साइड से हल्का कर्व करना है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे परसेंटेज दे दो। ट्वेंटी परसेंट दे दिया मैंने, हल्का सा कर, डिपेंड्स ऑन यू आप कैसा चाहते हो बनाना। बॉर्डर में आपको ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। ओके, बॉर्डर के ऊपर आपको अच्छे से नोट्स हमारी वेबसाइट्स पे मिल जाएंगे। ये वाली कोडिंग भी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, आप वहाँ से डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करके चीज़ों को दोबारा से पढ़ सकते हैं। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी अगले टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.